तेंक यू डॉक्टर थंबी दुरे जी मानिया स्रीमती प्रियंका चत्रुवेदी जी तीन मिनट जी सर आपका मैं अभार व्यक्त करना चाहूंगी सबसे पहले तुम्हें श्रिया यादव जी तानिया सोनी जी और निविन डालविन जी के परिवार को अपनी संवेदनाय व् समय में किसी बच्चे के साथ ना हो और वो बच्चा जो एक उपरच्विनिटी के को ढूंटे हुआता है उसके साथ तो कता ही ना हूं सर मैने जब भी अखबार आज पढ़ रही थी उसी फ्रंट पेज पे बाईस साल के युवा हैं हर्याना के रवी माउन रवी माउन उनक कि मौत हो गई रश्या के वार में लड़ाई लड़ते लड़ते हैं बाईस साल के वो भी युवा हैं वो भी ऑपिच्यूनिटी एक लैक ओफ ऑपिच्यूनिटी जो देश में हो रही है जिसके चलते एक युवा को मजबूर होना पढ़ रहा है कि रश्या युक्रेइन वा में उस पर भी चर्चा करें पर अच्छी शुरुवात है मैं उमीद करती हो आने वाले समय में हम वो चर्चा करेंगा सब जब लोकसभा के चुनाव हुए थे उस समय पर बात की गए थी पापा ने किस तरीके से वार रुखवा दी और जो युवा हैं वो वहां से युक्रे अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने के लिए और ये दूसरे युवा हैं हर्याना कि अगर आप पढ़ेंगे उनके बारे में उनके परिवार ने अपनी लैंड बेच दी इस उमीद में कि वो जो लैंड का पैसा आएगा वो एजिंट को पे करेंगे और वो जाकर दूसरे पाइदा हमारी सरकार ने इसरेल के साथ ऐसा ही एक साइन किया है, ट्रीटी साइन की है कि हमारे युवाओं के पास यहां पर रोजगार नहीं है तो जाये इसरेल पे बॉर्डर पे जाकर लड़ाई लड़िए उनकी वार हम लड़ेंगे और हमारे बच्चे यहां पर उनको एपरिंटिशिप प्रोग्राम दे दिया जाता है तो अगर युवाओं के बारे में व्यापक चर्चा करनी है तो इस एको सिस्टम को खतम करने की जरूरत है जहां पे सरकारे हों, सरकारी नुमाइंदे हों और साथी साथ ये कोचिंग सेंटर से लेकर ये पूरा एको सिस्टम जो हमारे युवाओं के सपनों को तार-तार कर रहा है, चूर कर रहा है, उस पे किसी तरीके का संग्यान लिया जाए और सक्ट से सक्ट कारवाई हो, ये ना हो कि दस लोगों को आपने जेल में डाल दिया, तीन महीने बाद बेल दे दी, और फिर वर्क ऐस यूजल चल रहा है, तो इस पे गंभीर मैं मानती हूँ, चर्चा होनी चाहिए और रेगूलेशन जो सब मांग करे हैं, उस रेगूलेशन पे भी ध्यान देना चाहिए, आपका बहुत बहुत अभास, ये डॉक्टर फौजी अ